हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से welcome to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम लोगों को लॉन्ग हेयर में लेज़र विद स्टेप किस तरीके से करना है और बालों की लेंथ जो है वो हमें थोड़ी तो निकालनी पड़ेगी क्योंकि काफ़ी ना इनका बाल डैमेज हो रहा है, नीचे से काफ़ी रफ बाल हो रहा है, तो उसको जब हम निकलवा देते हैं तो कटिंग बहुत अच्छी हो जाती है, ठीक है। तो ये हमारे पार्लर की एक मॉडल है और इनको कटिंग करानी थी और इनको लेज़र विद स्टेप ही करानी थी क्योंकि इनके बालों का जो टेक्सचर है वो मिक्स में है, बहुत ज़्यादा सिल्की भी नहीं है और बहुत ज़्यादा फिजी भी नहीं है। तो ऐसा बाल जब होता है तो ऐसे बालों में हमेशा हम लोगों को लेज़र विद स्टेप ही करानी चाहिए क्योंकि अगर हमारा मिक्स टेक्सचर का बाल है तो हमें मिक्स ही कटिंग करानी चाहिए, तो बहुत अच्छा ग्रेस आता है। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, देखिए हम लोगों को एक साइड से कटिंग को स्टार्ट करना है। पहले लेज़र डालेंगे, तो लेज़र डालने के लिए हम लोगों को देखिए इस तरीके से छोटे छोटे सेक्शन लेकर आगे लेकर आना होता है और उसके बाद उसको इस तरीके से कट करना होता है। पहले एक साइड से करेंगे फिर दूसरी साइड से करेंगे, सेम तरीका होता है दोनों साइडों का, मतलब हाफ बाल हमें एक साइड से काटने हैं, हाफ बाल हमें दूसरी साइड से काटने हैं। और जितना भी बाल आप अपनी फिंगर में फंसा सकते हैं उतना ही लीजिए क्योंकि हैवी बाल जो होते हैं उनके तो काफ़ी सारे बैच बनाने पड़ते हैं हम लोगों को। तो देखिए इन इनके भी हमने तीन चार बैच बनाए थे और उसके बाद में जो है उनको कट कर लिया है। तो इस तरीके से हम लोगों को लेज़र करना होता है और स्टेप इसके बाद में हम लोगों को डालना है। स्टेप डालने के क्या फ़ायदे हैं, आप लोग बोलेंगे कि लेज़र हो गया तो फिर स्टेप डालने की क्या ज़रूरत है। स्टेप से क्या होता है ना, बाल बहुत हैवी लगने लगता है, मतलब थोड़ा ज़्यादा लगने लगता है। और स्टेप जब आपका बाल अगर आउट टर्न या इन टर्न का है तो बहुत सुंदर लगता है। दो तीन बार के वॉश में के बाद आपका जो बाल है वो बहुत ही प्यारा लगने लगता है। और कटिंग हमेशा देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, आप काफ़ी क्वेश्चन मुझसे लोग करते हैं कि अगर हमारे यहाँ का फंक्शन कोई है तो हमें कटिंग कितने दिन पहले करानी चाहिए। तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, I know कि पता नहीं कितने लोग इससे एग्री करेंगे, बट ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि अगर आपके यहाँ पर फंक्शन है तो कम से कम दस से पंद्रह दिन पहले आप अपनी कटिंग कराइए, ताकि आपकी कटिंग जो है वो तीन चार वॉश ले ले। तीन चार वॉश जब आपके बालों में हो जाता है उसके बाद जो कटिंग निकल कर आती है वो कुछ अलग ही होती है। बाकी तो जैसे अब हम लोगों ने देखिए इनके लेज़र डाल दिया, लेज़र डालने के बाद अब हम लोग स्टेप डालेंगे। अगर कटिंग के बाद आप ड्रायर लगवा लेंगे तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि आपकी कटिंग कैसी हुई है, क्योंकि ड्रायर लगने से हमारी कटिंग जो है वो विजिबल हो जाती है। बट मेरा मेरे यहाँ का जो फंडा है, मैं पार्लर में जो अपने क्लाइंट को ये चीज़ बताती हूँ कि आपको तुरंत कटिंग के बाद ड्रायर बिल्कुल नहीं लगवाना चाहिए, उससे आपका बाल बहुत डैमेज होता है और आपकी वन मंथ की ग्रोथ रुक जाती है। मतलब आपका बाल जो कल से बढ़ना स्टार्ट होना था वो आपका एक महीने बाद बनना स्टार्ट होगा। उसके भी बहुत सारे रीज़न हैं। जब वो कोई क्लाइंट हमारे पास आता है पार्लर में तो हम उसको वो रीज़न भी समझाते हैं, तो वो मैं वीडियो में इतना खुल के नहीं बता सकती, बट उसका भी एक रीज़न है जिससे कि आप लोग भी एग्री करेंगे, कभी आप पार्लर पे आएंगे तो आप लोग भी एग्री करेंगे कि हाँ ऐसा होता है। अगर आपने कभी भी कटिंग कराई है और उसके बाद में आपने ड्रायर से उसको ब्लो ड्रायर कराया है या ड्रायर कराया है तो आप देखेंगे कि आपका बाल कुछ दिन तक बढ़ता नहीं है बिल्कुल भी, थोड़े दिन तक रुक जाता है बढ़ने से। बट अगर आप ड्रायर नहीं कराते, आप कटिंग कराने के बाद अपने बालों में ड्रायर नहीं कराते, तो आपका बाल तुरंत बढ़ना स्टार्ट होता है और बहुत अच्छा हो जाता है। आपका वॉश के बाद आपकी कटिंग भी खिल के आती है।
तो देखिए, हम लोगों ने पहले इनके लेज़र डाला था, फिर हम लोगों ने स्टेप डाला। स्टेप डालने का कई बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि हम लोगों को सेक्शन लेने होते हैं छोटे छोटे जैसे कि सबसे पहले हम लोगों ने बीच से एक सेक्शन उठाया था जो हमने अपनी गाइडलाइन बनाई। उस गाइडलाइन से मिलाते मिलाते ही हम लोगों को देखिए हर तरफ़ से जो है वो स्टेप डालना है। मल्टी स्टेप डलवा रही हूँ मैं इसमें, कोई थ्री स्टेप या फोर स्टेप गिन के नहीं है। मल्टी स्टेप है, जहाँ पर भी हम लोगों को स्टेप कम लग रहा था हमने वहाँ पर स्टेप डाल दिया। और अब आप देख सकते हैं इनकी कटिंग कितनी प्यारी लग रही है। और ये आ, क्योंकि हमारी पार्लर की आ, स्टाफ हैं तो हमारे पार्लर पर क्योंकि ये रोज़ आ रही हैं और इस कटिंग को हुए कम से कम पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं और आज आपको वीडियो मिल रही है तो इनकी कटिंग अब और भी सुंदर लगने लगी है। मतलब आती हैं पार्लर पे, खोलती हैं कभी बाल, बहुत प्यारी लगती है। और इनकी कटिंग को देखकर काफ़ी लोगों ने, काफ़ी क्लाइंट हमारे जो हैं वो इनकी कटिंग को देखकर कटिंग कराते हैं, क्योंकि ये होता है। जब मैंने अपनी बालों की कटिंग कराई थी तो मेरी कटिंग को देखकर भी बहुत लोगों ने कटिंग कराई, क्योंकि वो मेरे ऊपर सूट कर रही थी। और मैं, हम लोगों का जो करने का तरीका है काम, वो ये है कि हम किसके फेस पर किस तरीके का जाएगा, किसके बालों का क्या टेक्सचर है, उसको देखकर काम करते हैं। किसी को लेंथ के साथ में चाहिए, किसी को शॉर्ट लेंथ चाहिए। जैसे मैंने अपने बालों में शॉर्ट लेंथ कराई थी, उसकी वीडियो भी चैनल पर है, अभी तक आप लोगों ने नहीं देखी है तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। मेरे बालों वाला टेक्सचर अगर किसी का है तो आप बिल्कुल वो कटिंग करा सकते हैं। वो शॉर्ट में लेज़र विद स्टेप थी और ये लॉन्ग में लेज़र विद स्टेप है। तो इस तरीके से हम लोग जो है ना अपने पार्लर पर जब काम करते हैं तो हमारे पार्लर की वीडियो को देखकर बहुत लोग अपना काम कराते हैं, क्योंकि उनको ना एक आइडिया मिल जाता है कि कैसा लगेगा ये काम कराने के बाद हमें कैसा लगेगा। और काफ़ी लोगों का कमेंट ये भी होता है कि मैम आपका पार्लर कहाँ पर है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ मेरा पार्लर है Moradabad में, Moradabad Ashiyana Phase 1 में मेरा पार्लर है। Moradabad सिटी का नाम है और Ashiyana Phase 1 जो मैं आपको बता रही हूँ ये कॉलोनी का नाम है। तो Ashiyana Phase 1 में मेरा पार्लर है और पार्लर का नाम है खुशी मेकओवर, क्योंकि ये कमेंट भी बहुत होता है कि मैम आपके चैनल का नाम Pooja Chaudhary है तो आपके पार्लर का नाम भी Pooja Chaudhary होगा। ऐसा नहीं है, मेरे पार्लर का नाम जो है वो खुशी मेकओवर है। तो आप लोग बिल्कुल गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं और आप ऐसे भी आ सकते हैं, काफ़ी ईजिली मिल जाता है, किसी को भी कभी लोकेशन मिलने में दिक्कत नहीं आती, सब लोग आराम से आ जाते हैं। और हमारे जो सब्सक्राइबर हैं ज़्यादातर मेरे अपने खुद के कस्टमर ही हैं, तो सब लोग ये वीडियो देखते हैं तो उन लोगों को पता ही है। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों ने इनके स्टेप डाले, उसके बाद अब हम लोग स्लाइसिंग कर रहे हैं और मिला रहे हैं। मैंने आप लोगों को ये बात कई बार अपनी वीडियो में बताया होगा कि बालों को मिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आप देख सकते हैं बातें करते करते पूरा कटिंग हो चुकी है और कितनी प्यारी लग रही है ये कटिंग। आई
सकते हैं ये जो कटिंग हुई है ना बहुत ही प्यारी कटिंग है, आप लोग देख सकते हैं। क्या होता है ना कलरफुल बालों में कटिंग बहुत अच्छे से विजिबल होती है। मतलब क्या होता है ब्लैक बालों में अगर हम लोग कटिंग करेंगे तो वो इतनी अच्छे से ना विजिबल नहीं होती। ये कटिंग बहुत ही अच्छे से विजिबल हुई है और आप देख सकते हैं पहला स्टेप हमने इनका इतनी ऊपर डाला है, ये इनका पहला स्टेप है। फिर इसके बाद इनके बाद इनके बालों में स्टेप स्टेप में, और ये जब एक दो बार वॉश हो जाएगी तब ये और भी प्यारी लगेगी, क्योंकि कटिंग हमेशा हम लोगों को एक या दो वॉश के बाद ही अच्छी लगती है, या फिर पूरा सेट करने के बाद अच्छी लगती है। मतलब कि हम लोग ड्रायर से इसको सेट कर दें तब ये बहुत अच्छी लगेगी। बट हम लोगों को कटिंग के बाद कभी भी ड्रायर नहीं लगवाना चाहिए, उससे हमारे बालों की जो क्वालिटी है ना बहुत खराब हो जाती है और हमारे बालों का पीएच लेवल भी बहुत ज्यादा खराब हो जाता है। तो मेरे यहाँ पर जब भी मैं कटिंग कराती हूँ मैं कभी भी ड्रायर नहीं लगवाती, क्योंकि ऑलरेडी हमारी विदाउट कटिंग विदाउट ड्रायर लगाए ही कटिंग इतनी प्यारी निकल कर आती है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.